जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube चैनल Astro aaj में। मित्रों, 28 जनवरी 2021 प्रातः तीन बजकर अठारह मिनट पे शुक्रदेव राशि परिवर्तन कर रहे हैं, मकर राशि में जा रहे हैं और उसका आठ राशियों पर प्रभाव पड़ने वाला है। क्या रहेगा आठ राशियों पे प्रभाव, कैसी होगी स्थिति, साथ ही साथ जो शुक्र ग्रह का राशि परिवर्तन होगा तो चतुर्वर्गी योग बनेगा, उससे आठ राशियों पे क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, इसके बारे में मित्रों इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे। और ये पेशकश यदि मेरी पसंद आती है आप लोगों को तो निसंकोच मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन कर दें। बस यही मैं कहना चाहूँगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुक्र के बारे में जानते हैं। देखिए, शास्त्रों में कहा जाता है हिम कुंद मृणालाभम दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्र प्रवक्तारं तं भार्गव प्रणमाम्यहम्। यानी कि शास्त्रों में देखें तो शुक्र को लग्जरी का कारक माना जाता है, दाम्पत्य जीवन का, पति पत्नी के सुख का कारक शुक्र को माना जाता है, प्रेम का कारक शुक्र को माना जाता है, मनोरंजन आनंद का कारक शुक्र को माना जाता है। यदि आपकी कुंडली के अंदर शुक्र अच्छा है तो कहीं ना कहीं जो भी अगर आप पे छोटा सा भी चीज़ें हैं या इतनी सी भी चीज़ें हैं उसका भी आप आनंद लेंगे। यदि आपकी कुंडली के अंदर शुक्र राहु के साथ में बैठा हुआ है, शुक्र नीच राशिगत बैठा हुआ है, तो आप मेरी बात को नोटिस करना, आपके पास बहुत कुछ होने के बावजूद भी कुछ ना कुछ आप टेंशन में रहेंगे, तनाव में रहेंगे, अपनी जीवन को आप कहीं ना कहीं आनंदित नहीं कर पाएंगे या आपको अपने जीवन में आनंद फील नहीं होगी, आनंद की अनुभूति नहीं होगी। कारण क्या है, कुछ लोग छोटे सी, छोटी सी मकान, छोटे से दुकान में खुश रहते हैं और कुछ लोग बड़े-बड़े लोग करोड़ों के टर्नओवर करने के बावजूद भी दुखी रहते हैं। कारण क्या होता है, शुक्र आपकी कम, आपकी कुंडली में अगर कमजोर होगा, जैसा कि कहा है हिम, हिमकुंद मृणालाभम दैत्यानाम परमम गुरुम सर्वशास्त्र प्रवक्तारम तम भार्गम प्रणमाम्यहम। यानी कि अगर आपकी कुंडली में शुक्र कमजोर है तो आपके जीवन में आनंद का रस नहीं रहेगा। और ख़ासकर बहुत सारी स्त्रियों की ये समस्याएं रहती हैं कि जीवन के अंदर आनंद कहाँ से लाएं, आनंद कैसे आएगा हमारे जीवन के अंदर, आकर्षण कैसे आएगा हमारे जीवन के अंदर। उसके लिए आप लोगों को शुक्र को मजबूत करना पड़ेगा, शुक्र पे काम करना पड़ेगा। यदि आप शुक्र पे काम करेंगे तो जीवन में रस आएगा, आनंद आएगा। आप जो भी काम करेंगे, खासकर मैं अपनी बहनों से बात कर रहा हूँ, मैं अपनी बुजुर्ग आदरणीयों से बात कर रहा हूँ, खासकर भारत के अंदर देश विदेश में देखा जा, जाता है और ख़ासकर भारतीय सभ्यता के अंदर, हालांकि हमारी सनातन धर्म की जो सभ्यता है उसमें स्त्रियों को देवी माना जाता है, देवी तुल्य माना जाता है, लेकिन सामाजिक जो सभ्यता है बिल्कुल उसके पलट है। जो देव, जो हम वेदों को अध्ययन करते हैं, हम पुराणों को जब अध्ययन करते हैं, हम कथाओं को अध्ययन करते हैं, तो वहाँ वहाँ स्त्री स्वरूपी देवी की पूजा होती है। वहीं पर हम सामाजिक ढांचे में जब चले जाते हैं तो स्त्री के साथ में प्रताड़ना होती है। हम माँ के कर्तव्यों को भूल जाते हैं, हम पत्नी के कर्तव्यों को, दायित्वों को भूल जाते हैं, एक स्त्री को स्त्री का सम्मान नहीं दे पाते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि सामाजिक दायित्वों में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी है, जिस वजह से हमारे घर के अंदर लक्ष्मी यदि रूठी रहेगी तो जीवन में संपन्नता नहीं आ पाएगी। और ख़ासकर जो व्यापारी लोग मेरे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, जो शादीशुदा लोग अगर, अगर मेरे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, तो एक गुरु ज्ञान गांठ बांध के रख लो कि जिस घर के अंदर स्त्री का सम्मान नहीं, जिस घर के अंदर स्त्री खुश नहीं, जिस घर के अंदर स्त्री के को सुख नहीं, उस घर के अंदर कभी भी लक्ष्मी विराजमान नहीं होती है। कलेश कारक लक्ष्मी विराजमान होती है। ऐसे लोगों के घर में अक्सर धन में धोखा होता है, भाई भाई में नहीं बन पाती है, और ऐसे लोग ठगी के शिकार होते हैं क्योंकि वो अपनी स्त्री को को सम्मान नहीं दे पाते हैं। तो इसलिए याद रखिएगा कि जीवन में अगर आपको चाहिए कि जीवन भर आपके पास धन की वर्षा ही वर्षा हो, धन ही धन बरसे, जहां आप काम करना चाहते हैं वहां धन ही धन बरसे, तो मैं खासकर शादीशुदा लोगों से बात करूंगा कि उनको अपनी स्त्रियों को खुश रखना चाहिए। हर शुक्रवार को उनको कुछ ना कुछ मीठे में ज़रूर आप बाज़ार से लेकर गिफ्ट लेके आएँ और मीठे में कुछ दें। स्त्रियों को खुश रखें, खासकर शुक्रवार को। देखिएगा क्या चमत्कार होता है। आप ये आजमा के देखिए ट्रिक, हज़ारों लोगों को ये ट्रिक आजमाई है। और आपका रुका हुआ व्यापार अगर आपका अच्छा नहीं चल पा रहा है, ठीक है जी, काम में उलझने, बार बार पैसे की ठगी हो जाती है, पैसा रुक जाता है, पैसा ब्लॉक हो जाता है, तो कहीं ना कहीं लक्ष्मी पे रोक है। आप शुक्रवार को स्त्री को खुश करके देखिए, फिर बताइए। यदि आप कुंवारे हैं, खासकर कुंवारे लड़का और लड़कियों से बात कर रहा हूँ, खासकर लड़कों से बात कर रहा हूँ, तो यदि आ, आप कुंवारे हैं और आपको नौकरी अच्छी नहीं मिल रही है, नौकरी में पद प्रमोशन अच्छा नहीं मिल रहा है, तो आपको क्या करना है, हर शुक्रवार को अपनी माता को कम से कम कोई मीठी चीज़ आप खिलाएं। अगर आपकी माता बहुत दूर रहती है, तो आप शुक्रवार को माता से प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करें, उससे भी प्रसन्न। अगर आपकी माता शुक्रवार को प्रसन्न हो जाती है, आपकी धर्मपत्नी शुक्रवार को खुश रहती है, तो यकीन मानिए आपके जीवन में में राहु केतु शनि कितने ही खराब क्यों ना हो मित्रों, आपके भाग्य को बदलने से कोई नहीं रोक सकता। लक्ष्मी की कृपा आप पे आने लगेगी, मान के चलिए। चलिए आप टॉपिक पे आ जाते हैं। ये तो मैंने आपको आपको जनरल ज्ञान दिया है। देखिएगा कि 28 जनवरी 2021 में शुक्र राशि परिवर्तन कर रहे हैं। जनरली तो राशि परिवर्तन करते ही करते हैं, यूट्यूब में वीडियो आती आती है। कुछ लोग तो 10 दिन पहले ही बना देते हैं, कुछ लोग एक महीने पहले वीडियो बना देते हैं। खैर, हम व्यू पाने के लिए काम नहीं करते हैं, हम आपको कुछ ना कुछ नया देने की कोशिश करते हैं। तो कहीं ना कहीं आ 28 जनवरी 2021 को प्रातः तीन बज के अट्ठारह मिनट पे जो शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, तो रा तो क्या होगा कि शुक्रदेव चार चतुर्वर्गीय ग्रह का योग बनाएंगे, यानी सूर्य, गुरु, शुक्र और शनि एक ही मकर राशि के अंदर रहेंगे। तो ऐसे में क्या होगा और आठ राशियों को क्या होने वाला है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। बाकी जो चार राशि है उन पे इसका कोई इफेक्ट नहीं है। कुछ लोग ज़बरदस्ती की वीडियो बनाते हैं मित्रों, बारह राशियों पे ही प्रभाव बताते हैं, वो मुझसे नहीं होगा मित्रों। मैं वही बताऊंगा जिन राशियों पे इफेक्ट होता है, और जो मैं बताऊंगा आपको, अगर आप मेरे यूट्यूब कार्यक्रम देखते हैं, मासिक राशिफल देखते हैं, तो फीडबैक जरूर दिया देखा करो। जो लोग फीडबैक देखते हैं तो उससे आपका मोटिवेशन होगा कि ज्योतिष में कितना चेंज आता है, ज्योतिष मुझे क्यों आजमानी चाहिए, ज्योतिष की राय मुझे क्यों लेनी चाहिए, ये आपको समझ में आएगा। चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो युति बनेगी वो बनेगी सूर्य और शुक्र की युति, यानी कि इसका जो प्रभाव होगा सिंह, वृष और तुला इन लोगों पे बढ़ेगा। तो इन लोगों को 28 तारीख के बाद ईएनटी की प्रॉब्लम रहेगी, नेत्र या त्वचा संबंधी प्रॉब्लम में रहेगी। हाँ, अगर आपकी संतान से बड़ी है तो संतान से संबंधित आपको खुशखबरी प्राप्त होगी। संतान के लिए ललायित हैं तो भी खुशखबरी प्राप्त होगी। और काम में आपको वृद्धि के योग नजर आएंगे, आपको आपके काम बनते हुए नजर आएंगे, जो काफ़ी समय से रुके हुए हैं वो काम बनते हुए नजर आएंगे। बस स्वास्थ्य पे थोड़ा ध्यान रखिएगा। दूसरी जो युति बनेगी शुक्र के राशि परिवर्तन से, वो सूर्य और शनि की युति बनेगी। सूर्य और शनि की युति से मकर और कुंभ पे इफेक्ट आएगा। क्या इफेक्ट आएगा? तीर्थ यात्रा का आपका योग बनेगा। सरकारी महकमे में है तो सरकारी महकमे में तनातनी और तनाव रहेगा, या सरकारी आपको कोई नोटिस भी आ सकता है। हाँ, धन की स्थिति की बात करें, मकर और कुंभ राशि वालों को दो जगह से धन की प्राप्ति के योग बनते हैं। भाग्य प्रॉपर काम करता रहेगा। साथ ही साथ पिता पुत्र में मतभेद रहेगा। यानी शनि और सूर्य की युति जब भी बनती है तो पिता पुत्र में अनबन ठनाठनी हो जाती है। इसी प्रकार से जो तीसरी जो इन्हीं कॉम्बिनेशन में चतुर्वर्गी वर्गी ग्रह में जो कॉम्बिनेशन बन रहा है, शुक्र और गुरु की युति बन रही है। ये महानतम युति है। एक तरफ देवताओं के गुरु बृहस्पति और एक तरफ दानवों के गुरु शुक्र, दोनों एक साथ एक कॉम्बिनेशन के अंदर, यानी शुक्र और गुरु की जो युति बनेगी वो धनु और मीन राशि पे इसका इफेक्ट रहेगा। स्थान परिवर्तन के योग बन जाएंगे, स्वास्थ्य में गड़बड़ रहेगी। धनु और मीन राशि वालों को खासकर एजिड है तो शुगर बढ़ जाने की संभावना है, हाथ पैरों में हल्की फुल्की चोट की संभावना है, घुटने में दर्द की संभावना है। घुटना, हाथ पैर और शुगर से संबंधित प्रॉब्लम में आपको सावधानी रखनी है। घर और ऑफिस की बात करें तो घर और ऑफिस में कहीं ना कहीं कोई धार्मिक गतिविधि होगी, या तो पूजा पाठ होगी, या तीर्थ यात्रा के लिए आप लोग जाएंगे, या ऑफिस में कुछ ना कुछ पूजा पाठ दान अनुदान रहेगा, यही होने वाला है। अब मेन टॉपिक, जो शुक्र की जो राशि परिवर्तन है और जो चतुर्वर्गी ग्रह जो बना रहा है, जैसे ही राशि परिवर्तन करेंगे, मकर राशि में जाएंगे तो सूर्य, गुरु, शुक्र और शनि, ये जो चार ग्रह एक साथ बैठेंगे, इसका क्या है? तो इसका जो इफेक्ट है वो मित्रों पड़ेगा खासकर उन पे जिनकी शुक्र की महादशा चल रही है। मेरी बात ध्यान से सुन लीजिएगा। सूर्य की महादशा, सूर्य की अंतर्दशा यदि आपकी चल रही है, गुरु की महादशा, गुरु की अंतर्दशा आपकी चल रही है, शुक्र की महादशा और शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, तो कहीं ना कहीं आपके कार्य अटक जाएंगे, आपके कार्यों में विघ्न रहेगा अगर इन तीन ग्रहों की महादशा या कुंडली में अंतर्दशा चल रही है। अन्यथा आप पे इस चतुर्वर्गीय युति का कोई भी इफेक्ट नहीं रहेगा। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में हमने बात करी शुक्र के राशि परिवर्तन का क्या असर रहेगा और खासकर आठ राशियों पे इसका अच्छा और बुरा दोनों प्रभाव है। अगर ये कार्यक्रम आपको अच्छा लगा मित्रों तो आप इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। जय माता दी मित्रों।
जय माता दी। जय माता दी रेणु जी। मैं मैं आचार्य सूर्य प्रकाश आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप गुरुजी से वर्षों समय से जुड़े हुए हैं, तो कैसा रहा आपका अनुभव, ये मुझे थोड़ा बताइए।
जी जय माता दी। मेरा मैं पिछले पाँच साल से गुरुजी से जुड़ी हुई हूँ और मेरा जो अनुभव रहा मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकती।
जी।
मेरा अनुभव बहुत अच्छा रहा।
जी।
जैसे कि मेरे ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आए, जब से मैं उनसे मिली हूँ मेरी एक लाइफ है वो स्मूथली चल पड़ी है।
जी।
जो भी सबसे पहले विश्वास, मैंने गुरुजी के ऊपर पूरा विश्वास रखा, जो उन्होंने मुझे रास्ता दिखाया, उपाय बताए, पूरे विश्वास के साथ मैंने उन उपायों को किया और जैसे उन्होंने बताया मैंने वो सब किया।
जी बिल्कुल।
और मेरी जो समस्याएं थी परिवार से जुड़ी, कष्ट, वो सारे कष्ट मेरे उनके संपर्क में आने से दूर हो।
जी। दूर हो गए। चलो बहुत अच्छी बात है। और आप भी कुछ कहेंगे?
जी, जय माता गुरु जी। गुरु जी के साथ जो है, जैसे रेणु जी ने बताया है, हम पिछले पाँच साल से इनके साथ सगन्ने के अंदर थे।
जी जी। जी जी।
इन्हीं की देखरेख के अंदर जो भी इन्होंने उपाय बताए हमने किए।
बिल्कुल।
मुझे एक बहुत बड़ी समस्या हो गई थी कुछ साल पहले, मेरे ब्रेन के अंदर सर्जरी हुई थी, वो भी इनकी उसमें जो है करवाया।
अच्छा।
अब इन्होंने जो जो उपाय बताए हमें बहुत अच्छा लगा वो सब करके। और अब तो यही चाहते हैं कि माँ भगवती कृपा से इनका काम बहुत बढ़े और हमें इनका आशीर्वाद हमेशा मिलता रहे।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। और हम भी माता रानी से यही प्रार्थना करेंगे कि आपके जो सारे कष्ट दूर हों, ऐसे हमेशा हों। और जो भी गुरुजी ने आपको उपाय बताए हैं उसका आपने पूरा पालन किया है और जो भी मंत्र बताया वो भी पूरा आपने किया है, उसी का आपको आपके जीवन में अच्छा लाभ मिला है। तो बिल्कुल हम सब प्रार्थना करेंगे माता रानी से कि आपका कष्ट दूर हो और आपकी मनोकामना पूर्ण हो। जय माता दी।